नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में बात करने वाले हैं हैवेल्स स्टॉक के बारे में। तो शुरू करते हैं आज के पंद्रह मिनट चार्ट की। अगर मैं बात करता हूं, करीबन ढाई परसेंट की जो गिरावट है हमें देखने को मिली। वहीं देख सकते हैं ग्यारह सौ अट्ठानवे रुपये पर क्लोजिंग स्टॉक ने बनाकर दिखाई। बात करते हैं यहाँ पर थ्री आवर चार्ट की, तो देख सकते हैं थ्री आवर चार्ट को अगर हम ओपन करते हैं, यहाँ पर लगातार काफ़ी समय से तेज़ी हमें देखने को मिल रही थी, लेकिन इसके बाद एक हाई लगा बारह सौ बयालीस रुपये का और यहाँ से एक गिरावट का सिलसिला स्टॉक में जारी है। देखिए, अगर यही गिरावट जारी रहती है तो नीचे की तरफ एक सपोर्ट लगाकर चल सकते हैं। ये सपोर्ट होने वाला है ग्यारह सौ इक्यावन रुपये तिरसठ पैसे का। इसको एज अ स्टॉप लॉस की तरह यूज़ करके भी चल सकते हैं। अगर इस सपोर्ट लेवल को भी स्टॉक ब्रेक कर जाता है तो देखिए और निचले लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। लेकिन यहाँ से अगर एक शानदार तेज़ी वापस आती है तो आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो है बारह सौ पचास, तेरह सौ तक के टारगेट्स भी अचीव होते हुए स्टॉक में नज़र आ सकते हैं। तो अगर आपके पोर्टफोलियो में पहले से ही स्टॉक शामिल है, कंटिन्यू होल्ड करें और इन लेवल्स पर अगर आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं दोस्तों, थोड़ा सा वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अभी अपनाकर चल सकते हैं। जैसे ही बाइंग का मौका बनता है हम एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है हैवेल्स स्टॉक में। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।